Best push notification service for our blog. दोस्तों मार्केट पे बहुत सारे push notification सर्विस है, ब्लॉग के लिए कुछ फ्री है कुछ पेड है, लेकिन हम बेस्ट किसको कहेंगे? जिस पे बहुत सारे अच्छे फीचर्स हो, जो हमारे ब्लॉग को प्रॉपरली सपोर्ट करता है ग्रोथ में, उसको हम बेस्ट कहेंगे। और आज इस वीडियो में मैं आपको ऐसे ही बेस्ट push notification सर्विस के बारे में बताऊंगा, वो भी प्रैक्टिकली और प्रूफ के साथ क्यों वो बेस्ट है। और डेफिनेटली आप सबको तो पता ही है, जो डिस्कवर से अनलिमिटेड Traffic हमें मिल रहा है किसके लिए, अगर हम push notification Traffic इमीडिएटली भेजते हैं इनिशियल Traffic, then easily हमारा पोस्ट google discover पे जा रहा है, हमें बहुत ही ज़्यादा Traffic भी मिल रहा है। तो इसीलिए हमें चाहिए बेस्ट push notification सर्विस जो ये चीज़ के लिए हमें हेल्प करे, ठीक है, ताकि हमारे ब्लॉग पे Traffic आए। इसीलिए दोस्तों आज का ये वीडियो आप सबके लिए इंपॉर्टेंट है। अगर आप यूज करना चाह रहे हो push notification सर्विस तो डेफिनेटली वीडियो के एंड तक देखो, आपको हर एक पॉइंट अच्छे से समझाऊंगा ताकि आप बेहतर तरीके से अपने ब्लॉग पे Traffic ला पाओ। तो विदाउट वेस्टिंग टाइम अभी चलिए जानते हैं बेस्ट push notification सर्विस कौन सा है या फिर उसका नाम क्या है। लेकिन दोस्तों यहाँ पे एक सवाल आएगा, हम लोग यहाँ पे push notification सर्विस यूज ही क्यों कर रहे हैं, बहुत सारे लोगों को नहीं पता होगा। सबसे पहले मैं आपको क्लैरिफिकेशन देता हूँ। पहला पॉइंट भाई, अभी जो आप रियल टाइम Traffic देख रहे हो ये डिस्कवर का Traffic, ये एक छोटा सा ब्लॉग और नया ब्लॉग का Traffic है, और इससे कई गुना ज़्यादा Traffic आता है, मतलब रियल टाइम दस हज़ार बीस हज़ार भी चलते हैं Discover Traffic से। और डिस्कवर पे जो इतना सारा Traffic आता है उसमें एक की पॉइंट होता है, आप लोग इनिशियल डायरेक्ट Traffic कुछ भेजो डिस्कवर के लिए अपने पोस्ट पे, और इनिशियल Traffic कहाँ से आएगा? अगर आपने push notification कलेक्ट करके रखा है, अपने पुश यूजर को नोटिस भेजोगे, वो लोग अपने वेबसाइट को आएंगे, तो हो गया वहां पे इनिशियल Traffic और अपना पोस्ट जाएगा डिस्कवर पे। तो अगर आप लोग डायरेक्ट पुश Traffic भेजते हो अपने पोस्ट के अंदर तो चांस बहुत ज़्यादा है कि आपका जो पोस्ट है वो google discover पे जाएगा और उससे आपको बहुत ही ज़्यादा Traffic मिलेगा और Traffic it means की कमाई भी अच्छा होगा, समझ गए। और दूसरा पॉइंट भी बहुत इंपॉर्टेंट दोस्तों, आप push notification अगर यूज नहीं कर रहे हो, मान लो आपके ब्लॉग पे पाँच लाख विजिटर पर मंथ आ रहे हैं और आप push notification सर्विस यूज नहीं कर रहे हो, मान लो अगले ही महीने आपका जो रैंकिंग था वो डाउन हो गया, आपका Traffic था वो भी डाउन हो गया, तो अब कमाई कैसे होगा? आपके पास जब Traffic है तो आपको उसको कलेक्ट करके रखना चाहिए ना। अगर Traffic डाउन हो गया तो Traffic आएगा कहाँ से? तो Traffic नहीं आएगा। लेकिन यहीं पे अगर आप यूज करते हो push notification सर्विस, मान लो आप एक साल के अंदर पांच लाख यूजर कलेक्ट करके रखे हो और जब भी आप पोस्ट पब्लिश करोगे उनके पास जाएगा नोटिफिकेशन, और अगर उनको इंटरेस्ट होगा तो वन टू फाइव परसेंट लोग आपके पोस्ट में आ जाएंगे। तो आप आसानी से भाई एक बार Traffic कलेक्ट करके रख लोगे, वही Traffic से डेली बेसिस पे आपने नोटिफिकेशन भेजा, Traffic आया और आपका कमाई हुआ।
तो ये बहुत इजी प्रोसेस है। अगर आप push notification यूज करते हो आप लॉन्ग टाइम के लिए कमाई करोगे और आपको सिर्फ ऑर्गेनिक Traffic पे डिपेंड भी नहीं होना है। और अगर आपके पास ऑडियंस बेस होगा आप किसी भी नया वेबसाइट को इजीली रैंक भी करवा सकते हो। समझ पा रहे हो ना? तो ये है बेनिफिट। तो अब चलिए जानते हैं कि भाई मैं जो कह रहा हूं बेस्ट push notification सर्विस वो कौन सा है। इसके लिए हमें चलना पड़ेगा स्क्रीन पे। तो अभी स्क्रीन पे चलते हैं। अभी दोस्तों हम लोग स्क्रीन पे हैं। मैं अभी आपको बताऊंगा कौन सा बेस्ट push notification सर्विस है, लेकिन सिर्फ आपको वो नहीं जानना है, आपको जानना है कि वो बेस्ट क्यों है और आप उसको कैसे ले सकते हो, आप उसको कैसे इस्तेमाल कर सकते हो, आपको हर एक चीज डिटेल में जानना है। तो अभी चलिए जानते हैं, ठीक है। सबसे पहले मैं ओपन करता हूं, आपको दिखाता हूं भाई। स्क्रीन पर भी आप देख सकते हो, ये है लारापुश डॉट कॉम और ये है लारापुश push notification सर्विस और ये एक self hosted push notification service है जो कि अभी के टाइम पे मैं कहूँगा वन ऑफ द बेस्ट है। मतलब इससे ऊपर कोई है ही नहीं अभी के टाइम पे। फ्यूचर में कोई आगे हो सकता है वो मुझे नहीं पता, लेकिन करंटली ये सबसे बेस्ट है। और इसका सबसे खास बात मैं बताऊं, यहाँ पे जो लिखा गया है नो मंथली एक्सपेंसेस, मतलब आपको मंथली यहाँ पे इन्वेस्टमेंट नहीं करना है। और इसके बारे में आपने बहुत बार लोगों से सुना होगा, बहुत सारे वीडियो में देखा होगा, और ये पेड है, फ्री नहीं। लेकिन दोस्तों यहाँ पे मैं इसके बारे में क्यों बता रहा हूँ, क्यों ये बेस्ट है, आपको वो भी समझना चाहिए। सबसे पहले आप ये समझो कि लारापुश दूसरी कंपनी से अलग कैसे है। अगर आप बहुत सारे push notification सर्विस है जो कुछ पेड भी है, कुछ मतलब फ्री भी है, लेकिन ये सबसे अलग है। बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट क्वालिटीज इसमें है जो कि आपका ब्लॉग को और आपका blogging करियर को ग्रोथ करने में मदद करेगा। कैसे, मैं आपको पॉइंट वाइज एक्सप्लेन कर देता हूं। सबसे पहला पॉइंट दोस्तों, स्पीड डिलीवरी। अगर आप push notification सेंड करते हो, यूजर के पास बहुत क्विक जाके पहुंचता है लारापुश से, जो कि काफी अदर कंपनीज है वो क्लेम तो करेंगे पहुंचा दिया है हमने, लेकिन एक्चुअल वो गया नहीं होगा। इसे मैंने बहुत को प्रैक्टिकली ट्राई करके देखा है जो कि हुआ ही नहीं है। और मैं इस वीडियो में वो बता नहीं सकता हूं क्योंकि शायद वो लोग कॉपीराइट वगैरह दे सकते हैं, मेरे ऊपर क्लेम कर सकते हैं, लेकिन मेरे पास प्रूफ है भाई, क्लेम तो करते हैं लेकिन वो डिलीवर करते ही नहीं है push notification, ठीक है। तो ये पहला पॉइंट है स्पीड डिलीवरी। और इसका फायदा क्या है दोस्तों, आप सबको पता है, हमें डिस्कवर से Traffic मिलता है अगर हमारा पोस्ट डिस्कवर पे जाता है तो। लेकिन डिस्कवर पे जाने के लिए आपको क्विकली बहुत सारे इनिशियल Traffic भेजना होता है। इसके लिए लारापुश आपको हेल्प करता है। तो ये बहुत फास्ट नोटिफिकेशन डिलीवर करता है, जिससे कि यूजर इमीडिएटली आपके पोस्ट में आता है और आपका जो पोस्ट है वो डिस्कवर पे जाने के लिए एलिजिबल हो जाता है। ये पहला फैक्टर गया। दूसरा फैक्टर क्या है? दूसरा फैक्टर दोस्तों मैं आपको ऐसे ही नहीं कहूंगा, मैं आपको कहूंगा भाई आप लोग खुद ही देख लो। सबसे पहले आप यहाँ पे मोबाइल पे देखो, मैंने एक वेबसाइट ओपन किया, और यहाँ पे मैंने push notification एनेबल करने के लिए चाहा तो यहाँ पे देखो, आप खुद अच्छे से देखो, एक बार नहीं मुझे यहाँ पे दो बार अलाउ करने के लिए कह रहा है, दो बार। अगर दो बार मैं अलाउ करूंगा तब जाके क्या होगा भाई, वो यूजर ऐड होगा। लेकिन भाई एक यूजर दो बार कभी करेगा ही नहीं, बहुत रेयर चांस है। लेकिन यहीं पे हम आप देखो अभी लारा पुश का, लारा पुश का बस सिंगल क्लिक में अगर आप करते हो तो सिंगल क्लिक में ही वो अलाउ हो जाएगा, समझ पा रहे हो ना। तो हमें एक बारी में ही एक यूजर को कलेक्ट कर लेंगे, लेकिन मान लो और वो भी हम थोड़ा बहुत ट्रिक डालेंगे तो वो हो जाएगा इजीली, समझ पा रहे हो ना। अगर हम ऑप्टिमाइज कर देंगे वो प्रॉम्प्ट को तो इजीली हम लोग क्या करेंगे, कलेक्ट कर लेंगे सिर्फ एक एक ही बार में, मतलब एक क्लिक करेगा तो यूजर कलेक्ट हो गया। लेकिन आपने जैसे देखा दूसरे बहुत सारे कंपनी, आप खुद एक्सपीरियंस करिएगा अपने वेबसाइट पे कोई फ्री भी यूज़ करके आप देखिएगा, उसमें ये फीचर है भाई दो बार एनेबल करना पड़ता है। तो ये दूसरा फैक्टर है। अब तीसरा फैक्टर पे चलते हैं दोस्तों। तीसरा फैक्टर आप सबने सुना होगा, बहुत सारे कंपनी कहते हैं मोनेटाइजेशन प्लान। भाई सबसे पहले इसका ट्रैप समझो, मोनेटाइजेशन प्लान में दिक्कत क्या होता है, मैंने भी एक्सपीरियंस किया देन आपको बता रहा हूँ। मोनेटाइजेशन प्लान पे मान के चलो आपका एक टेक ब्लॉग है, सबसे पहले समझो बात को, आपका एक टेक ब्लॉग है और उस टेक ब्लॉग पे आपने सब्सक्राइबर कलेक्ट कर रखा है और मोनेटाइजेशन प्लान में लोग क्या करेंगे, आपका सब्सक्राइबर को यूज करेंगे, कंपनी यूज करेगा, वो अपने हिसाब से किसी को भी नोटिस भेज सकता है। मान लो साइड वेबसाइट पे भेज दिया, एंटरटेनमेंट पे भेज दिया, लेकिन आपका ब्लॉग है टेक पे, ठीक है। और वहां पे सबसे पहला देखो भाई, मैं अर्निंग की बात मतलब बाद में करूंगा, सबसे पहले बात करूंगा आपका यूजर। आपका जो यूजर है वो सब्सक्राइब किया था आपका टेक इंफॉर्मेशन के लिए, लेकिन जब उसको शायरी का मिलेगा, न्यूज़ का मिलेगा, एंटरटेनमेंट मिलेगा, तो वो क्या करेगा, सीधे अनसब्सक्राइब करेगा। तो सीधे सीधे आपका सब्सक्राइबर यहाँ पे धीरे धीरे डिक्रीज होंगे, पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट भाई अर्निंग, मोनेटाइजेशन प्लान में कितना अर्निंग होगा, अगर कंपनी आपका पुश यूजर यूज करेंगे, आपका एक लाख दो लाख भी यूज कर ले तब भी आपको वन डॉलर नहीं होगा, zero point zero zero one something कमाई होगा। और वही चीज अगर आप खुद करते हो भाई, एक लाख तक का नोटिस आप खुद ही भेज दोगे अपने पोस्ट पे, तो इमीडिएटली आपको तो पाँच डॉलर का कमाई हो जाएगा। तो आप किसी कंपनी के ऊपर क्यों डिपेंड होंगे भाई, समझ पा रहे हो ना। और आप खुद समझो आपके लिए कौन सा बेहतर है भाई। एक तो जो पैसा वो देंगे वो मतलब कुछ काम का ही नहीं है, और दूसरा आपका सब्सक्राइबर भी गिरेंगे। तो उससे अच्छा है कि भाई हम ऐसा यूज करें जहां पे हम खुद ही कमा ले अपना, ठीक है, वो push notification हम खुद ही भेज दे और खुद ही कमा ले। और कमाई के साथ आपका रिलेवेंसी भी रहेगा, क्योंकि जो टेक इन्फॉर्मेशन चाहिए उसको भी टेक इन्फॉर्मेशन मिलेगा, तो वो लॉन्ग टाइम के लिए उसको कंज्यूम करता रहेगा। तो आपका सब्सक्राइबर भले ही इंक्रीज होंगे, डिक्रीज नहीं होंगे, समझ पा रहे हो ना।
तो ये था तीन पॉइंट। और अभी चौथा बात करते हैं, जैसे कि यहाँ पे आपने देखा नो मंथली एक्सपेंसेस। भाई अगर आपके पास ज़्यादा सब्सक्राइबर है, मान लो आपके पास अभी ज़्यादा सब्सक्राइबर है, आपको भी दूसरे कंपनी में पेमेंट करना पड़ेगा और वो चार्ज ना बहुत ज़्यादा होता है। भाई एक एक लाख सब्सक्राइबर के लिए आप देखोगे, खुद आप प्लान कंपेयर कर लेना, भाई बहुत बड़ा अमाउंट हर महीने आपको देना पड़ता है। लेकिन भाई यहाँ पे वन टाइम पेमेंट, अगर आपने एक बार सेटअप कर लिया तो डेफिनेटली आपको और ज़िंदगी भर पेमेंट नहीं करना है, सिर्फ एक बार। और देखो दोस्तों प्राइसिंग के ऊपर हम बाद में थोड़ा बात करेंगे, कितना प्राइसिंग है, आप कितना डिस्काउंट मिलेगा, सब कुछ मैं आपको आगे बताऊंगा। तो अभी हम स्टेप वाइज चलते हैं। तो ये था कुछ मेजर डिफरेंसेस बाकी कंपनियों से, जो कि लारा पुश को सबसे अलग बनाता है। आप खुद समझो, आपको यहाँ पे बेनिफिट हर एक पॉइंट पे मिलता है। अभी तक मैं सिर्फ डिफरेंस बता रहा था दूसरी कंपनी से कितना अलग है। अब जब हम बात करेंगे इसका फीचर्स क्या है, तब आप समझ पाओगे कि भाई हाँ लारा पुश कितना बेहतर है। तो अभी हम वही करते हैं, फीचर्स डिस्कस करते हैं, फीचर्स ऑफ लारा पुश। अगर हम लोग लारा पुश का फीचर के बारे में बात करें ना, तब भी आप लोग खुद आके फीचर्स पे चेक कर सकते हो, तो मैं आपको वो भी समझा देता हूँ। भाई यहाँ पे सबसे पहली बात है, यहाँ पे लाइफ टाइम डील आपको एक बार में जिंदगी भर के लिए मिल रहा है, आपको बार बार नहीं लेना है, समझ पा रहे हो ना। तो सिर्फ एक बार ही आपको इन्वेस्टमेंट करना है। उसके बाद आप देखोगे यहाँ पे नो लिमिट्स ऑन डोमेन, मतलब भाई एक ही बार खरीदो और चाहे एक हज़ार, दो हज़ार, तीन हज़ार, जितना मतलब अनलिमिटेड डोमेन आप उस push notification पे यूज कर सकते हो। और उसके बाद आप देखोगे यहाँ पे अनलिमिटेड सब्सक्राइबर, भाई अनलिमिटेड, उसका भी कुछ लिमिट नहीं है, एक लाख, दो लाख, पाँच लाख, दस लाख, भाई मिलियंस पे कलेक्ट करो। आपका वेबसाइट है, आपका मतलब push notification पैनल है, इस पे कंपनी का कुछ नहीं होगा क्योंकि ये सेल्फ होस्टेड है, क्योंकि ये आपके होस्टिंग का स्टोर होगा। आप चाहे अनलिमिटेड यूजर यहाँ पे कलेक्ट कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे लिमिटलेस कैंपेन, इसका मतलब देखो लिमिटलेस, आपके पास कोई भी लिमिट नहीं है कि भाई आप एक दिन में कितने बार कैंपेन कर सकते हो, कितने बार push notification भेज सकते हो। वो कंप्लीटली आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप कितने बार अपने यूजर को भेजोगे। आप कहोगे भाई मैं दिन के दस बार भेजूंगा, पचास हजार Traffic लाऊंगा, अगर आपके पास ज़्यादा सब्सक्राइबर है तो आप भेज सकते हो, आपकी मर्जी भाई। आपका कंपनी पूरा का पूरा आपको एक्सेस देता है कि आप जो मर्जी वो करो अपने सब्सक्राइबर के साथ। और यहाँ पे कंपनी भी आपका सब्सक्राइबर का डेटा नहीं देख सकता, जो कि अदर कंपनीज क्या करते हैं, अपना सब्सक्राइबर का डेटा भी बेच देते हैं, वो भी बहुत बड़ा इशू होता है भाई। तो आप यहाँ पे देखो, उसके बाद आप स्क्रॉल करोगे तो भाई WordPress प्लगइन भी यहाँ पे अवेलेबल है और फास्ट डिलीवरी, मैंने जैसे कहा ऑलरेडी यहाँ भी फास्ट डिलीवरी होता है प्रॉपरली। भाई अगर आपने कोई सब्सक्राइब इस पे किया है डेफिनेटली उसको क्विक रीच होगा जाके, ठीक है। तो उसके बाद एडवांस एनालिटिक, एनालिटिक की बात करें तो आप अगर देखोगे इसका डैशबोर्ड तो ये बहुत एडवांस है दोस्तों।
आप मतलब इजीली समझ जाओगे। और कैंपेन की बात करें ना, यहाँ पे देखो मैं आपको कैंपेन का ही बता रहा हूँ। डोमेन्स, सबसे पहले देखो डोमेन्स। डोमेन्स मतलब आप चाहो तो सिंगल डोमेन पे भेज सकते हो, एट ए टाइम अनलिमिटेड पे भेज सकते हो, जो भी आपका मर्जी है वो आप कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पे देखोगे कंट्रीज, ठीक है। कंट्रीज मतलब यहाँ पे समझो आपने जितना सारा कलेक्ट कर रखा है, मतलब जितने सब्सक्राइबर आपने कलेक्ट कर रखा है, तो आप कहोगे भाई देखो आपका यूएस का कुछ ऑडियंस है, इंडिया का कुछ ऑडियंस है। अभी आपने आर्टिकल लिखा इंडिया के लिए, तो डेफिनेटली आप यहाँ पे इसको इंक्लूड मतलब इसको क्लोज करोगे, यहाँ पे सर्च करोगे इंडिया, तो इंडिया का जितना यूजर होंगे उनके पास जाएगा नोटिस। यहाँ पे टारगेटिंग ना बहुत एडवांस तरीके से होता है, क्योंकि अगर आप इंडिया का कंटेंट लिख रहे हो और यूएस ऑडियंस के पास भेज रहे हो, उनका तो कुछ काम का नहीं होगा, तो वो लोग क्या करेंगे, अनसब्सक्राइब कर देंगे। तो हमें प्रॉपर टारगेटिंग का यहाँ पे ऑप्शन मिलता है। और उसके नीचे भी देखो स्टेट से, अगर आप कोई पर्टिकुलर स्टेट को भेजना चाहते हो ना, वो भी आपके पास अवेलेबल है। और उसके बाद ये भी देखो भाई डिवाइस, आप चाहो तो मोबाइल यूजर के पास भेज सकते हो, डेस्कटॉप यूजर के पास भी भेज सकते हो, तो सारा का सारा कंट्रोल यहाँ पे। उसके बाद भाई देखो ऑपरेटिंग सिस्टम, आईफोन यूजर के लिए अलग भेज सकते हो और एंड्रॉइड यूजर के लिए अलग भेज सकते हो, और ब्राउजर का भी ऑप्शन है। और उसके बाद सबसे खास बात देखो यहाँ पे है क्या भाई, शेड्यूल। आप चाहो तो अभी भेज सकते हो, पाँच मिनट के बाद यहाँ पे लगा सकते हो, अपने आप शेड्यूल भी हो जाएगा, समझ पा रहे हो ना। उसके बाद देखो यहाँ पे टाइटल, भाई देखो कोई भी अगर push notification यूज कर रहे हो ना, अगर आपको पुश Traffic को अपने वेबसाइट पे लाना है तो हमेशा टाइटल एंड डिस्क्रिप्शन का खेल होता है भाई। टाइटल कुछ ऐसा ऐसा लिखो, डिस्क्रिप्शन कुछ ऐसा लिखो कि लोग उस पर क्लिक ना करके रहना पाए, तो ये खेल होता है। अगर आपको फाइव परसेंट टू टेन परसेंट का कन्वर्जन चाहिए, क्लिक चाहिए, तो डेफिनेटली इस दोनों को ऑप्टिमाइज करके लिखो, टाइटल एंड मैसेज को, तो क्विकली यूजर आपके पास आ जाएंगे भाई। उसके बाद आप यहाँ पे देखोगे आइकॉन कौन सा लगाओगे, इमेज यूआरएल आप यहाँ पे दे सकते हो, और कहाँ पे लैंड कराना है आप यहाँ पे यूआरएल दे सकते हो। तो कंप्लीटली बहुत ईजी है टारगेटिंग के लिए। तो इतना एडवांस तो डेफिनेटली कोई और प्लेटफॉर्म नहीं है, आज तक मैंने देखा ही नहीं है भाई, समझ पा रहे हो ना। तो ये भी है। और यहाँ पे WordPress प्लगइन है, इसका मतलब है कि आप जब भी पोस्ट पब्लिश करोगे तो ऑटोमेटिकली भी नोटिफिकेशन चला जाएगा, समझ पा रहे हो ना। तो यहाँ पे आपने देखा, मैं आपको यहाँ पे सेगमेंटेशन भी समझा दिया, कस्टमाइजेबल प्रॉम्प्ट, जैसे कि अगर आप, बहुत सारे लोग दिमाग लगाते हैं, जैसे कि पूछते हैं क्या है आर यू इंडियन, अगर इंडिया का वेबसाइट है उनका, तो बंदे तो क्या करेंगे भाई, आप इंडियन हो तो ये सही दबाओगे, तो मोस्टली वो ऐसे ही सब्सक्राइब करवा लेते हैं। तो आप ये चीज़ भी करवा सकते हो। और उसके बाद खास बात है देखो यहाँ पे ए एम पी सपोर्टेड है। अभी तक बहुत ही रेयर push notification सर्विस मिलेंगे जो कि ए एम पी फ्रेंडली है। ए एम पी के अंदर बहुत लोचा होता है, और इसी का आप सबको पता है भाई, डिस्कवर पे अगर काम कर रहे हो तो ए एम पी थोड़ा बेहतर रिजल्ट हमें दिलाता है, लेकिन ऐसा नहीं कि हंड्रेड परसेंट ए एम पी जरूरी है, लेकिन स्टिल अगर आप ए एम पी यूज़ करोगे तो ये ए एम पी के साथ भी कंफर्टेबल है, तो सपोर्ट कर भी लेगा। और अभी रिसेंटली इनका और एक अपडेट आया है जो कि ब्लॉगर्स के लिए कुछ बेहतर push notification सर्विस नहीं था। अगर आप इसको लेते हो तो Blogger पे भी आप इसको इस्तेमाल कर पाओगे, क्योंकि Blogger पे भी ये इजीली काम करेगा।
उसके बाद स्क्रॉल करोगे तो भाई और भी बहुत सारे, मतलब अगर आप डेवलपर हो तो यहाँ पे एपीआई वगैरह भी मिलता है, तो उससे भी आप इसको सीख सकते हो, इसको कुछ इस्तेमाल करके कुछ और भी बना सकते हो। और यहाँ पे रिपोर्ट भी आपको डिटेल में मिल जाएगा भाई, कितना डिलीवर हुआ, कहाँ फेल हुआ, कौन सा यूजर ने अनसब्सक्राइब किया, सब कुछ मिल जाएगा। और सिक्योरिटी लेवल पे ये सेल्फ होस्टेड है भाई, इसको समझो सिक्योरिटी मतलब दूसरी कंपनी का अगर आप यूज़ करोगे तो आपका जो डेटा है वो कंपनी के पास जाता है, उनका होस्टिंग में स्टोर होता है। तो कंपनी आपका जो यूज़र को कभी भी देख सकता है, कभी भी वो इंपोर्ट मतलब एक्सपोर्ट कर सकते हैं, लेकिन ये सेल्फ होस्टेड है, मतलब आपके होस्टिंग पे ये स्टोर होगा, इसीलिए ये कभी भी आपके मतलब डेटा नहीं देख सकते हैं, कभी भी आपका डेटा नहीं ले सकते हैं, क्योंकि ये आपके होस्टिंग में स्टोर है। समझ पा रहे हो ना? आप क्या करोगे, अपने जितना अपना होस्टिंग को जितना अच्छे से मेंटेन करोगे तो कोई भी आपका डेटा नहीं देख पाएगा, नहीं ले पाएगा। तो ये था इसका एडवांटेजेस, मतलब ये था इसका बेस्ट फीचर्स। तो आप अभी समझो भाई कितना इजी है। अब मैंने आपको ये चीज़ दिखाया ना, ये सबसे मुझे अच्छा लगा लाना पुश का, भाई बहुत अच्छा सिस्टम है इसका, मतलब आप बेझिझक किसी के पास push notification में जो क्या फ़र्क पड़ता है, इससे बहुत अच्छा कन्वर्जन मिलते हैं भाई। यहाँ पे लाइव प्रीव्यू भी आप देख सकते हो, सेटअप करने के बाद यहाँ पे लाइव प्रीव्यू आपको दे सकते हो कैसा दिखेगा, उसके बाद सीधे सेंड कर सकते हो, या फिर आप मतलब जैसे कि एडवांस सेटिंग देखो, एडवांस सेटिंग पे यहाँ पे बटन वगैरह के अंदर क्या क्या रहेगा क्या नहीं रहेगा, और यहाँ पे देखो नोटिफिकेशन कब एक्सपायर होगा, स्टिकी नोटिफिकेशन, ये स्नो, बहुत सारे ऑप्शन है भाई। तो ये सारा ऑप्शन ना टारगेटिंग के लिए बहुत अच्छा होता है, जिससे कि हमारा ऑडियंस हमें अनसब्सक्राइब कम करते हैं। बाकी मैंने भी बहुत सारे push notification ट्राई किया है। देखो जब हम रैंडमली किसी के पास नोटिफिकेशन भेज देंगे और उनको अच्छा नहीं लगेगा तो ऑब्वियसली वो अनसब्सक्राइब करेंगे ही करेंगे। इसलिए हम यहाँ पे प्रॉपरली टारगेटिंग कर सकते हैं, जो कि हमारा ऑडियंस बेस बढ़ाता है ना कि घटाता है। समझ पा रहे हो ना? ये हमारा पावरफुल कंसेप्ट है, ये हमें और पावर देता है हमारा ऑडियंस को मैनेज करने के लिए। और इससे आप इजीली बहुत सारा Traffic अपने ब्लॉग पे ला सकते हैं और डिस्कवर पे अपना ब्लॉग आसानी से जा भी सकता है। समझ पा रहे हो ना दोस्तों? अभी मैंने आपको बताया लाना पुश का फीचर्स, इस पे और भी फीचर्स है, प्रोजेक्ट क्लोनिंग, इंपोर्ट एक्सपोर्ट, मतलब आपका सब्सक्राइबर कहीं, मतलब अगर आप कुछ पुराना यूज कर रहे हो वहां पे आपका पुश सब्सक्राइबर है तो आप चाहो तो उनको इंपोर्ट करके यहाँ पे आ सकते हो। और कैंपेन शेड्यूलिंग, मतलब आप चाहो तो आज push notification भेज सकते हो, पाँच दिन के बाद भेज सकते हो। जैसे कि आप यूट्यूब में अपने ब्लॉग मतलब ब्लॉग में हमेशा शेड्यूल लगाते हो ना, वैसे यहाँ पे भी शेड्यूल लगा सकते हो भाई, पाँच दिन के बाद ये नोटिस चला जाना चाहिए। और इंस्टेंट डिलीवरी नोटिस और कैम्प मतलब डिलीवर हुआ कि नहीं वो भी नोटिस आएगा। और कैंपेन क्लोनिंग, तो आप यहाँ पे हर कुछ कर सकते हो भाई। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे समझने वाली बात है कि भाई ये हमें एक्चुअल कितना हेल्प कर सकता है अपना ग्रोथ पे। ऑलरेडी मैंने आपको बताया भाई, अगर आप अपने वेबसाइट पे push notification यूज नहीं कर रहे हो तो कितना बड़ा गलती है, क्योंकि आप कुछ भी स्टोर नहीं कर रहे हो अपने ऑडियंस को। लेकिन सिर्फ ऑडियंस स्टोर करना ही काफी नहीं है, जैसे कि मैंने यहाँ पे आपको दिखाया ये जो फीचर इसका है कस्टमाइज कैंपेनिंग, मतलब हम ऑडियंस को प्रॉपरली टारगेट करेंगे तो इससे हमारा ग्रोथ हंड्रेड परसेंट होता है भाई। क्योंकि मान के चलो आप, आपको चाहिए आईफोन, मैं आपको पकड़ाऊंगा भाई एंड्रॉयड ले लो, आप लोगे, नहीं लोगे ना। जिसको जो चाहिए अगर हम उसको वही चीज़ देंगे तो हमेशा हमारे साथ जुड़ने के लिए कोशिश करेगा। मान के चलिए अभी आपने आए, मतलब आप लोग आए blogging के बारे में इन्फॉर्मेशन के लिए, मैं अभी आपके सामने कॉमेडी करूंगा, थोड़ी ना आप ये वीडियो देखोगे, नहीं देखोगे। सिंपल चीज़ वही चीज़ दोस्तों, ये हमें हेल्प इसीलिए करता है अपना बिजनेस को ग्रो कराने के लिए। और दोस्तों मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस बता रहा हूँ, इसको जितने भी सारे लोग यूज़ कर रहे हैं, मैंने आज तक जिनसे भी बात किया है उनमें बहुत ज़्यादा वो Traffic लेते हैं google discover से, क्योंकि मैंने आपको ऑलरेडी बताया भाई डिस्कवर का पावर कितना है, कितना ज़्यादा Traffic आ सकता है डिस्कवर से। तो ये फीचर को आप भी यूज़ करो, आप भी डिस्कवर से Traffic लाओ, ठीक है। तो आप अगर मेनली डिस्कवर को टारगेट कर रहे हो, इस तरह से Traffic लाना चाहते हो, डेफिनेटली आप लोग लारा पुश को ट्राई कर सकते हो, क्योंकि इस पर इंस्टेंट डिलीवरी है नोटिफिकेशन का, जिससे कि इमीडिएटली Traffic आएगा जो कि आपको हेल्प करेगा भाई आपका ब्लॉग पोस्ट डिस्कवर पे जाने के लिए। इस तरह से लारा पुश आपको सपोर्ट कर सकता है इजीली Traffic बूस्ट करने के लिए, डिस्कवर पे आपको पहुंचाने के लिए। शायद और कोई, कोई भी प्लेटफॉर्म ऐसा आपको हेल्प नहीं कर पाएगा, समझ पा रहे हो ना। तो अब चलते हैं प्राइसिंग के बारे में, भाई क्या प्राइसिंग है, क्योंकि भाई प्राइसिंग देखोगे तो शायद कुछ लोगों का दिल टूटेगा, क्योंकि देखो भाई जो इतना चीज़ हमें दे रहा है वो तो इतना सस्ता भी नहीं होगा ना। तो प्राइसिंग पे जैसे आप लोग क्लिक करोगे तो यहाँ पे चलते हैं, प्राइसिंग पे आने के बाद आपको सिंपली स्क्रॉल करना है, स्क्रॉल करने के बाद आप देखोगे भाई ये है प्राइसिंग, और ये प्राइसिंग देख के बिगिनर लोग तो सरप्राइज हो ही जाएंगे, लेकिन मैं नहीं हूँ। क्यों बता रहा हूँ, सबसे पहले देखो इसका जितना फीचर है ना भाई, और ये वन टाइम पेमेंट है, आपको बार बार नहीं करना है, और इसका जितना सारा फीचर्स है उसके कंपैरिजन में प्राइसिंग कुछ भी नहीं है, लेकिन एक बिगिनर के लिए ये अमाउंट बड़ा है। तो बिगिनर के लिए सजेशन होगा, अगर आपके पास बजट नहीं है तो आप क्या करो, स्टार्टिंग में फ्री वालों को यूज़ करो, और इसके अंदर है एक्सपोर्ट इंपोर्ट का फीचर। जब आपका बजट होगा, जब आप लेने चाहोगे उस टाइम पे आप इंपोर्ट एक्सपोर्ट भी कर सकते हो, आप अपना सब्सक्राइबर को वहां से यहाँ तक ले भी सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। और अगर आप लोग इंटरेस्टेड हो ये पैकेज लेने के लिए, डेफिनेटली बहुत अच्छा। और दोस्तों मेरा रिकमेंडेशन यहाँ पे है, अगर आप लॉन्ग टाइम के लिए blogging करना चाहते हो, हंड्रेड परसेंट आप लारा पुश डॉट कॉम को ट्राई करो और आपको डेफिनेटली बहुत ज़्यादा वैल्यू प्रोवाइड करेगा। और अगर आप लोग इंटरेस्टेड हो परचेस करने के लिए और आपको चाहिए डिस्काउंट, क्योंकि आपको डेफिनेटली यहाँ पे डिस्काउंट मिलेगा, तो डिस्क्रिप्शन पे दिया गया है लिंक, उस पर क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद आपको अप्लाई करना है Soumyahelp कूपन कोड, तो यहाँ पे आपको फ्लैट टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा। मेक श्योर आप लिंक से आइए तो आपको यहाँ पे डिस्काउंट मिलेगा वो कोड से। डेफिनेटली आप लिंक से क्लिक करके आइए और कूपन कोड यूज करिए Soumyahelp, देन आपको यहाँ पे डिस्काउंट मिल जाएगा फ्लैट टेन परसेंट का। तो समझ पा रहे हो ना, तो आप लोग इजीली इसको बाय कर सकते हो, अपने ब्लॉग के लिए यूज कर सकते हो। और दोस्तों मैंने यहाँ पे एक चीज बताना भूल गया था, स्पीड। जैसे कि आप खुद देखो, कोई भी फ्री वाला push notification का ट्राई करके देखना एक बार, आपका वेबसाइट का स्पीड जितना होगा और जैसे ही आप लोग एक push notification वहाँ पे यूज़ करोगे तो इमीडिएटली उसका स्पीड आप चेक करना कितना नीचे आ जाएगा। लेकिन लारा पुश के साथ ऐसा कुछ नहीं है। लारा पुश वो चीज़ भी प्रॉपरली हैंडल करता है, आपका स्पीड पे भी ज़्यादा इंपैक्ट होता नहीं है, ठीक है। तो आप इसके लिए भी टेंशन फ्री हो जाओ, क्योंकि ओवरऑल लारा पुश बहुत ही बेस्ट है। मैंने इसका देखा अध्ययन में आपको इसके बारे में बता रहा हूँ, लेकिन भाई जिनके पास बजट नहीं है उनके लिए तो रिकमेंडेड नहीं है। लेकिन अब अगर आपके पास बजट है, आप चाहते हो लेने के लिए, डेफिनेटली इसको ट्राई करें। One of the best service अभी के टाइम पे पूरे वर्ल्ड में, push notification इंडस्ट्री में ये वर्ल्ड में बेस्ट सर्विस है। आप खुद देखो, खुद समझो, मैंने आपको प्रॉपरली डिटेल में एक्सप्लेन किया है, इसके आगे और क्या ही बताऊं। दोस्तों बस आपको इतना ही समझाना था कि ये बेस्ट क्यों है, आप समझ चुके हैं। डेफिनेटली और कुछ डाउट है तो आप पूछ सकते हैं, और अगर आपको blogging के रिगार्डिंग भी कुछ डाउट है तो डेफिनेटली कमेंट करके पूछ सकते हैं। और blogging के ऐसे ही वीडियो देखने के लिए चैनल को आप सब्सक्राइब भी कर सकते हो। और डिस्कवर के लिए कैसे Traffic आओगे, रिसेंटली मैंने वीडियो डाला था, वो भी आप चेकआउट कर सकते हो, थोड़ा ट्रिक है। तो बस आज का वीडियो यही तक था, मिलते हैं अगले फ्रेश वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद एंड लेट्स ग्रो टुगेदर।